Hello everyone, this is Prachi Gupta and I welcome you all. आज से स्टार्ट कर रहे हैं हम एक नई सीरीज Manual Testing पे। इस सीरीज के स्टार्टिंग के कुछ सेशंस में हम Software Testing Concepts को समझेंगे जो Manual Testing के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज हमारा फर्स्ट सेशन है तो हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए जल्दी से चैनल को subscribe कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। और वीडियो को एंड तक देखिए। आइए शुरू करते हैं आज का session.
Software Testing Concepts. अब Software Testing Concepts को हम डिटेल में समझने से पहले हम ये समझते हैं कि Software होता क्या है। अब जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, जिससे कि जो बिगिनर्स हैं, जिनको Software Testing के बारे में जो ज्यादा नहीं जानते हैं, वो भी इस सीरीज को इजीली फॉलो कर सके। तो इसलिए हम सारी चीजों को हम स्क्रैच से शुरू करेंगे, ठीक है। तो Software Testing Concepts में बहुत ज्यादा डिटेल डिस्कस करने से पहले हम ये समझते हैं कि Software होता क्या है, what is Software. तो यहाँ पे मैंने इसका डेफिनेशन राइट किया है। Software का ये है definition, Software is a collection of programs to help us to perform a task. किसी टास्क को परफॉर्म करने के लिए जो प्रोग्राम का कलेक्शन होता है उसको हम Software कहते हैं। लेकिन ये प्रोग्राम्स क्या हैं? ठीक है, ये तो हमें समझ में आ गया कि Software is a collection of programs, लेकिन ये प्रोग्राम्स क्या है? अब इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए हमें कोई, अ, ऑपरेशन करना है, जैसे कि हमें एडिशन करना है, ठीक है, तो एडिशन हम मैनुअली कर सकते हैं, लेकिन हमें अगर एडिशन या कोई भी ऑपरेशन हमें या किसी भी टास्क को, कोई भी ऑपरेशन कर लीजिए या कोई भी टास्क हो गया, अगर हमें उस टास्क को किसी डिवाइस के थ्रू करना हो, किसी मशीन के थ्रू करना हो, तो वो हम कैसे करेंगे? तो उसको उस मशीन के थ्रू करने के लिए हम क्या करते हैं, हम प्रोग्राम्स राइट करते हैं। हम प्रोग्राम्स राइट करते हैं। अब प्रोग्राम्स कैसे राइट करेंगे? हम प्रोग्राम्स कैसे राइट करेंगे? तो प्रोग्राम्स हम राइट करते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज करके, जैसे कि जावा हो गया, सी प्लस प्लस हो गया, इन सारे लैंग्वेजेस को यूज किया जाता है प्रोग्राम्स को राइट करने के लिए। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होते हैं जिनको यूज करके हम प्रोग्राम्स हम राइट कर सकते हैं किसी भी टास्क को परफॉर्म करने के लिए। तो इस तरीके से अगर हमारे पास कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स हैं, ठीक है, तो इस तरीके का प्रोग्राम का अगर हमारे पास कलेक्शन है तो उस प्रोग्राम, उस कलेक्शन को हम कहते हैं Software. ठीक है, तो Software is a collection of programs to help us to perform a certain task. किसी टास्क को करने के लिए जो हमने प्रोग्राम्स राइट किए हैं उस प्रोग्राम्स के कलेक्शन को हम Software कहते हैं। I hope आप लोगों को अभी आपको ये समझ तो आ गया होगा कि Software क्या होता है। ये बहुत ही बेसिक चीज है, आप में से कई लोगों को ये पता भी होगा, लेकिन मुझे लगा कि हम बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करेंगे तो जिससे कि बिगनर्स को भी समझ में आ जाए, जिनको अगर नहीं पता है कि Software क्या है, या जो लोग नया नया Software Testing कर रहे हैं उनको भी इजी हो इस सीरीज को फॉलो करने के लिए, इसीलिए मैंने बहुत ही बेसिक से शुरू किया है। ठीक है, तो software is a collection of programs to help us to perform a certain task. किसी स्पेसिफिक टास्क को करने के लिए जो हम प्रोग्राम्स राइट करते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज करके, जिसको हम कोडिंग कहते हैं, जो हम प्रोग्राम राइट करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, कोडिंग कहते हैं। तो ये जो कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स हैं उनको हम कहते हैं Software. अब Software भी कई तरह के होते हैं, ठीक है, Software भी कई तरह के होते हैं। इसके बाद हम समझते हैं कि किन किन कितने तरह के Software होते हैं। तो मैं यहाँ पे राइट करती हूँ Types Of Software. Manual Testing की सीरीज में हम इनिशियल के कुछ सेशंस में हम आ, काफी सारा थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है Manual Testing को अच्छे से समझने के लिए। तो ये जो थ्योरेटिकल सेशंस होंगे, इनिशियल कुछ सेशंस थ्योरेटिकल होने वाले हैं, तो उनको आप लोग बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि इंटरव्यू में कई क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इन सारे थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट से। तो मेरा सजेशन होगा कि आप लोग इन थ्योरीज पे भी अच्छे से फोकस कीजिएगा। तो जो मोस्ट कॉमन टाइप्स के Software हैं वो है हमारे application software, system software and programming software. इनको मैं यहाँ पे राइट कर देती हूँ, application software, system software and programming software. अब इन सबको हम एक एक करके एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। सबसे पहले समझते हैं एप्लीकेशन Software को। एप्लीकेशन Software एक बहुत ही कॉमन टाइप ऑफ Software है जो एक Software पैकेज है। एप्लीकेशन Software एक Software पैकेज है which performs a specific function for the user और in some cases for another application. Application software ये स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करता है किसी यूजर के लिए या फिर किसी दूसरे एप्लीकेशन के लिए। तो ऐसा Software जो स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म कर रहा है यूजर के लिए या फिर किसी दूसरे एप्लीकेशन के लिए, ऐसे Software को हम एप्लीकेशन Software कहते हैं। अब एप्लीकेशन Software सेल्फ कंटेंट भी हो सकता है या फिर ये ग्रुप ऑफ प्रोग्राम्स भी हो सकता है। अगर ऐसा कोई ग्रुप ऑफ प्रोग्राम जो स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म कर रहा है किसी पर्टिकुलर, किसी यूजर के लिए, किसी यूजर के लिए या फिर किसी दूसरे एप्लीकेशन के लिए, तो उस तरीके के Software को हम एप्लीकेशन Software कहते हैं। अब हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेते हैं। अगर हम यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करेंगे तो जितने हमारे मॉडर्न एप्लीकेशंस हैं, जो भी हमारे मॉडर्न एप्लीकेशंस हैं, जैसे कि ऑफिस स्वीट हो गया, जो भी हमारे ग्राफिक Software हैं, डेटाबेसेस हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट के जो प्रोग्राम्स हैं, वेब ब्राउजर हो गया, वर्ड प्रोसेसर हो गया, स्प्रेडशीट हो गया, इमेज एडिटर हो गया, Software डेवलपमेंट टूल्स हैं जो हमारे, ये सारे एप्लीकेशन Software में आते हैं। ये सारे एप्लीकेशन Software में आते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ आया होगा एप्लीकेशन Software क्या होता है। तो application software is a set of program designed to perform a specific task for a user और in some cases it can be for the another application also. ठीक है, ये स्पेसिफिक फंक्शन के लिए होता है, स्पेसिफिक टास्क के लिए होता है। ये जो भी हमारा एडोब फोटोशॉप है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का स्वीट है, स्प्रेडशीट है, या फिर Software लाइब्रेरीज एक पेरोल Software हो गया, या फिर इनकम टैक्स का Software हो गया, ये सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स हैं, ठीक है। क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि ये सारे जो Software जो मैंने भी आपको बताए हैं, ऑफिस स्वीट है या एडोब फोटोशॉप है या फिर पेरोल का Software है या टैक्स का Software है, टैक्स कैलकुलेशन का Software है, ये सारे स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करते हैं। They all are design to perform a specific task, ठीक है। किसी यूजर के लिए स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करते हैं, इनका एक स्पेसिफिक फंक्शन है यूजर के लिए, इसीलिए इनको हम एप्लीकेशन Software कहते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा एप्लीकेशन Software किसे कहते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं सिस्टम Software क्या होता है। सिस्टम Software मेन Software होता है कंप्यूटर के अंदर, जो कंप्यूटर को रन करता है, जो कंप्यूटर को चलाता है। सिस्टम Software मेन Software होता है। जब भी हम अपने कंप्यूटर को टर्न ऑन करते हैं, जब भी हम कंप्यूटर को टर्न ऑन करते हैं, ऑन करते हैं, तो जितने भी हार्डवेयर्स होते हैं कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड, उन सबको एक्टिवेट करने का काम, हार्डवेयर को कंट्रोल करने का काम, उनकी फंक्शनिंग को कोऑर्डिनेट करने का काम, ये सारा काम सिस्टम Software करता है। इवन एप्लीकेशन Software जो होते हैं, हमारे एप्लीकेशन प्रोग्राम्स होते हैं, उनको भी कंट्रोल करने का काम सिस्टम Software करता है। तो सिस्टम Software हमारे कंप्यूटर में मेन Software होता है जो कंप्यूटर को रन करता है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि सिस्टम Software क्या होता है। अब हम एग्जाम्पल देते हैं। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें यहाँ पे, तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो एक सिस्टम Software है। हमारे लैपटॉप में या कंप्यूटर में या हमारी मशीन में जो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है, Microsoft Windows, Linux, Apple Mac OS, ये सारे सिस्टम Software हैं, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल है तो बायोस सिस्टम Software है, बूट प्रोग्राम जो होते हैं वो सिस्टम Software है, असेंबलर सिस्टम Software है, जो हमारे ये ड्राइवर्स होते हैं, डिवाइस ड्राइवर्स, वो सारे सिस्टम Software हैं जो कंट्रोल करते हैं हार्डवेयर हार्डवेयर डिवाइसेस को। जो भी हमारे सिस्टम में हार्डवेयर डिवाइसेस कनेक्टेड होते हैं, उनका जो सिस्टम Software होता है जो कंट्रोल करता है उस हार्डवेयर डिवाइस को, उसको हम डिवाइस ड्राइवर कहते हैं। तो जो डिवाइस ड्राइवर होता है वो भी एक सिस्टम Software है। तो सिस्टम Software हमारे कंप्यूटर में मेन Software होता है जो कंप्यूटर को रन करता है। तो I hope आप लोगों को सिस्टम Software भी समझ आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि प्रोग्रामिंग Software क्या होता है। प्रोग्रामिंग Software क्या होता है? It is a collection of tools which helps developers in writing other software और प्रोग्राम। तो जब भी हमें कोई प्रोग्राम को राइट करना होता है तो हम क्या-क्या करते हैं प्रोग्राम को राइट करने में? हम प्रोग्राम को क्रिएट करते हैं किसी पर्टिकुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज करके, हम प्रोग्राम को डीबग करते हैं या फिर प्रोग्राम को हमें मेंटेन करना होता है। तो इन सारे काम को करने के लिए हमारे पास क्या होता है? प्रोग्रामिंग Software होता है। तो प्रोग्रामिंग Software हमें असिस्ट करता है, हमें हेल्प करता है in creating, in debugging and in maintaining the software और राइटिंग द प्रोग्राम और एप्लीकेशन। तो जो एप्लीकेशन Software हम जो राइट करते हैं वो हम प्रोग्रामिंग Software यूज करके ही राइट करते हैं, ठीक है। तो प्रोग्रामिंग Software बेसिकली हमें प्रोग्राम को क्रिएट करने में हेल्प करते हैं, प्रोग्राम को डीबग करने में हेल्प करते हैं।
या फिर हमें अगर मेंटेन करना है प्रोग्राम को तो उसमें हेल्प करते हैं। ठीक है, जैसे अगर हम जावा लैंग्वेज में हमको हमें प्रोग्राम राइट करना है तो जावा लैंग्वेज का जो एडिटर है वो है एक्लिप्स। तो एक्लिप्स क्या हो गया, ये हो गया programming software. Eclipse IDE use करके हम जावा लैंग्वेज में प्रोग्राम हम राइट कर सकते हैं। ठीक है, वैसे ही अगर कोई मैक ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहा है और मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में उसको कोई प्रोग्राम डेवलप करना है, कोई एप्लीकेशन Software डेवलप करना है, तो कोडा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होता है मैक ओएस के लिए। तो कोडा क्या हो गया, ये एक प्रोग्रामिंग Software हो गया। तो ठीक है, तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि प्रोग्रामिंग Software क्या होता है। अब Types Of Software के बाद हम समझते हैं कि Software Testing क्या होता है। तो Software Testing एक मेथड है जिसमें हम इंश्योर करते हैं कि जो हमारा Software प्रोडक्ट है वो बग फ्री है, उसमें कोई डिफेक्ट नहीं है। इसको अच्छे से समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आपको कोई प्रोडक्ट खरीदना है, आपको कोई प्रोडक्ट खरीदना है, आपको मोबाइल खरीदना है, ठीक है, तो आपकी कुछ रिक्वायरमेंट होगी कि आपको कैसा मोबाइल चाहिए, कुछ पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट होगी कि आपके मोबाइल में क्या-क्या फीचर्स होने चाहिए। तो ये आपकी कस्टमर रिक्वायरमेंट होगी कि आपको आप, आपके इन इन फीचर्स का आपको मोबाइल चाहिए, ठीक है। और आपके पास कुछ बजट भी होगा कि आपको गिवन बजट में आपको स्पेसिफिक मोबाइल चाहिए जिसमें ये सारी फीचर्स हैं। तो आप मार्केट में जाओगे, आप तीन चार ब्रांड्स को देखोगे, एक्सप्लोर करोगे कि किसमें कौन सा फीचर है, किसमें कौन सा फीचर नहीं है, और जो बेस्ट ब्रांड होगा आपके बजट में, आप आपके गिवन बजट में आपको जो ज्यादा से ज्यादा फीचर दे रहा होगा, जिसमें आपको सारे फीचर्स मिलेंगे, आप वो मोबाइल खरीद लोगे, ठीक है। मोबाइल खरीदने के बाद आपने उसको यूज करना शुरू किया। अब अगर आपने जैसे यूज करना शुरू किया तो आपको उसमें प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई, आपको उसमें प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई कि उसका कोई बटन नहीं चल रहा, उसकी कोई फंक्शनैलिटी नहीं चल रही, हो सकता है शायद कोई ऐप उसमें हैंग हो रहा हो, उसकी मेमोरी बहुत जल्दी फुल हो जा रही हो। तो उस तरीके के कुछ कुछ आपको डिफेक्ट्स आने लगे। तो उसमें क्या होगा, कस्टमर सेटिस्फैक्शन नहीं हो पाएगा। तो आपको क्या लगेगा कि जो आपको मोबाइल लिया है उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उस मोबाइल को ढंग से टेस्ट नहीं किया गया है। तो यहाँ पे कितना नुकसान हुआ, यहाँ पे नुकसान हुआ ना कस्टमर का, कस्टमर का नुकसान हुआ क्योंकि कस्टमर को सेटिस्फैक्शन नहीं मिला, Software की क्वालिटी, सॉरी मोबाइल की क्वालिटी ठीक से नहीं थी। तो इसीलिए Software Testing जरूरी है, जिससे कि जो भी कस्टमर की रिक्वायरमेंट है, जो भी कस्टमर की रिक्वायरमेंट है उसको हम टू इंश्योर कि जो रिक्वायरमेंट्स है उनको हम मीट कर रहे हैं, हम बजट में मीट कर रहे हैं, हम टाइमली डिलीवर कर रहे हैं प्रोडक्ट को, जो प्रोडक्ट हम डिलीवर कर रहे हैं वो बग फ्री है। तो मैं यहाँ पे एक डेफिनेशन राइट करती हूँ Software Testing की। What is software testing?
Software testing is a part of software development process. तो ऐसा नहीं कि जब हम कोई प्रोडक्ट डेवलप करते हैं या कोई हम Software डेवलप करते हैं तो सिर्फ कोडिंग करना ही एक काम रहता है, सिर्फ कोडिंग कर दिया और हमारा प्रोडक्ट डेवलप हो गया, ऐसा नहीं होता। जब तक हम Software Testing नहीं करेंगे हमारा प्रोडक्ट कंप्लीटली डेवलप नहीं होगा। तो software testing is a part of software development process where product is verified and validated, जहां पे हम प्रोडक्ट को वेरीफाई करते हैं, वैलिडेट करते हैं, चेक करते हैं, ठीक है, चेक करते हैं to ensure that product is bug free, to ensure that जो भी हम Software या एप्लीकेशन या जो भी हम प्रोडक्ट डेवलप कर रहे हैं वो बग फ्री है, वो डिफेक्ट फ्री है, उसमें कोई डिफेक्ट नहीं है, ठीक है। जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट है, जो भी हमें टेक्निकल रिक्वायरमेंट मिली है, जो भी रिक्वायरमेंट हमें मिला है कस्टमर के साइड से, वो जो प्रोडक्ट हमने डेवलप किया है वो सारी रिक्वायरमेंट मीट करता है। जो एक्चुअल रिक्वायरमेंट है और जो एक्सपेक्टेड रिक्वायरमेंट है वो मैच होती है, ठीक है। और सिर्फ ये दोनों चीजें नहीं, प्रोडक्ट को टाइमली डिलीवर करना भी Software Testing में आता है। तभी हमारा जो प्रोडक्ट है वो क्वालिटी प्रोडक्ट होगा। जो Software Testing हम करते हैं वो क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर करने के लिए करते हैं, प्रोडक्ट सिर्फ डिलीवर करने के लिए नहीं, क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर करने के लिए करते हैं। अगर हमने Software को ढंग से टेस्ट किया है तो हमारे Software की क्वालिटी अच्छी होगी, ठीक है। तो टाइमली डिलीवर करना, विद इन बजट डिलीवर करना कि जितना भी हमारा बजट है उसी के अंदर होना चाहिए, कॉस्ट इंक्रीज नहीं होना चाहिए। तो ये सारा Software Testing में आता है। जो हमने प्रोडक्ट डिलीवर किया है वो मेंटेनेबल होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारा Software Testing का पार्ट हो जाता है। Software testing is a process of software development process only. ये एक पार्ट है Software डेवलपमेंट का, एक मेथड है जिसमें हम इंश्योर करते हैं कि जो हमारा प्रोडक्ट है, जो हमारा Software एप्लीकेशन है वो डिफेक्ट फ्री है, वो बग फ्री है, वो कस्टमर की जो भी रिक्वायरमेंट है वो एक्सपेक्टेड रिक्वायरमेंट और एक्चुअल रिक्वायरमेंट मीट होती है। जो प्रोडक्ट है वो हम टाइमली डिलीवर कर रहे हैं, विद इन बजट डिलीवर कर रहे हैं, जो प्रोडक्ट है वो हमारा मेंटेनेबल प्रोडक्ट है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा कि Software Testing का मतलब क्या है। हम इसमें इंश्योर करते हैं कि जो भी हमारे कस्टमर की रिक्वायरमेंट है उन रिक्वायरमेंट को हमने कहीं पे मिस तो नहीं कर दिया, कोई गैप्स तो नहीं है, ठीक है। इन सारी चीजों को इंश्योर करना पर्पस है Software Testing का, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा कि Software Testing क्या होता है। अब Software Testing क्यों जरूरी है अब ये समझते हैं। Why software testing is important. तो Software Testing Important इसलिए है क्योंकि अगर जो भी बग्स हैं Software में, जब हमने कोई Software डेवलप किया है और अगर उसमें कोई बग है और उस बग को हम अर्ली स्टेज पे डिटेक्ट कर लेते हैं, डिलीवरी के पहले डिटेक्ट कर लेते हैं, जितना जल्दी हम बग को आइडेंटिफाई कर लेंगे जितना अर्ली हम बग को आइडेंटिफाई कर लेंगे उसको रिजॉल्व करने में उतना ही कम कॉस्ट आता है। ठीक है, तो एक जो प्रॉपरली टेस्टेड Software होता है वो इंश्योर करता है रिलायबिलिटी, सिक्योरिटी और उसके हाई परफॉर्मेंस को, और हमारा टाइम भी सेव होता है, कॉस्ट इफेक्टिव होता है और हमें कस्टमर सेटिस्फैक्शन भी मिलता है। तो इन पॉइंट्स को मैं यहाँ पे लिस्ट डाउन कर रही हूँ कि Software Testing क्यों इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला एडवांटेज हो गया कॉस्ट इफेक्टिव। ठीक है, it is one of the most important advantage of software testing. Long run में ये हमारा पैसा सेव करता है। कैसे सेव करता है? क्योंकि जितनी जल्दी हम बग को आइडेंटिफाई कर लेंगे उतना ही कम कॉस्ट करेगा उस बग को फिक्स करने में। जितना लेट आइडेंटिफाई करेंगे उतना ज्यादा कॉस्टली पड़ेगा बग्स को फिक्स करना। ठीक है, तो लॉन्ग रन में it is cost effective, it, it will save our money for the long term. ठीक है, दूसरा एडवांटेज है security. As people are looking for the trusted product, it helps in removing risk and problems earlier. लोग मार्केट में ट्रस्टेड प्रोडक्ट्स के लिए देखते हैं और हमने क्या किया है, Software Testing करके हमने जो भी रिस्क है, जो भी प्रॉब्लम्स है, हमने उनको पहले ही आइडेंटिफाई कर लिया है, रिमूव कर दिया है, फिक्स कर दिया है। ठीक है, तो it makes our product secure. तीसरा एडवांटेज है प्रोडक्ट की quality. It will, uh, it will improve the quality of the product. अगर हमारा Software अच्छे से टेस्टेड है तो प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होगी, हम एक क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर कर पाएँगे कस्टमर को। और चौथा है कस्टमर सेटिस्फैक्शन, जो मेन एम होता है किसी भी प्रोडक्ट का। The main aim of any product is to give satisfaction to their customer. उनको अच्छा यूजर एक्सपीरियंस देना ही हमारा मेन एम होता है। ठीक है, तो ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं Software Testing के, ये आप लोगों को याद रखना है कि Software Testing क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंटरव्यू में अक्सर ये सब पूछा जाता है, what is software testing, why it is important, तो आप लोगों को ये सारी बातें उनको एक्सप्लेन करनी होगी। नेक्स्ट समझते हैं कि Error, Bug और Failure, ये तीनों चीजें क्या होती हैं। क्या ये तीनों चीजें सेम होती हैं, इनमें कुछ डिफरेंस होता है? Error, bug and failure, error, bug and failure, इन सब का क्या मतलब होता है? अब यहाँ पे आप एक चीज और ध्यान दीजिएगा कि जो प्रोडक्ट क्वालिटी है, अगर हम ये सारी चीजें इंश्योर कर रहे हैं तो हमारा जो प्रोडक्ट है वो क्वालिटी प्रोडक्ट ही होगा। ठीक है, तो कभी अगर आपसे ये पूछा जाए इंटरव्यू में कि जो प्रोडक्ट क्वालिटी क्या है या Software क्वालिटी क्या है, तो आपको ये एक्सप्लेन करना है कि Software, जो भी आपका प्रोडक्ट है वो क्वालिटी प्रोडक्ट तब होगा जब जो प्रोडक्ट है वो बग फ्री है, वो कस्टमर की रिक्वायरमेंट मीट करता है, अगर वो प्रोडक्ट टाइमली डिलीवर किया गया है, विद इन बजट डिलीवर किया गया है, वो प्रोडक्ट मेंटेनेबल है, तो हम कह सकते हैं कि product is a quality product. ठीक है, अब समझते हैं यहाँ पे Error, Bug and Failure, इनका क्या मतलब होता है। यहाँ पे बग या डिफेक्ट, बग को ही हम डिफेक्ट भी कहते हैं।
तो समझते हैं Error क्या होता है। तो Error जो है, Error ह्यूमन Error होता है। जैसे जब कोई प्रोडक्ट डेवलप हो रहा होता है तो अगर डेवलपमेंट के टाइम पे कोई मिस्टेक हो जाए, and error is a mistake, misconception और misunderstanding on the part of software developer. अगर Software डेवलपर से कोई Error हो जाए, कोई गलती हो जाए किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से या किसी वजह से, तो उसको हम Error कहते हैं। कोडिंग में Error हो जाए तो Error क्या होता है, ये ह्यूमन Error है, ठीक है। और उस कोडिंग Error की वजह से, उस कोडिंग Error की वजह से अगर टेस्टिंग के टाइम पे, उस कोडिंग Error की वजह से अगर कोई टेस्टिंग के टाइम पे कोई डिफेक्ट मिल जाए, कोई Bug मिल जाए, तो उसको हम Bug कहते हैं। टेस्टिंग में हम क्या करते हैं, हमारे पास एक्चुअल रिक्वायरमेंट होती है और हमारे पास एक्चुअल रिजल्ट्स होते हैं और हमारे पास एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स होते हैं, ठीक है। हर टेस्ट केस का टेस्टिंग में हमारे पास यही होता है ना, एक्चुअल होता है और हमारा एक्सपेक्टेड होता है। और जब एक्चुअल और एक्सपेक्टेड हमारा मैच नहीं होता है तो वो क्या होता है, फिर हम उसको Bug कहते हैं। जब actual is not matching with expected तो क्या होता है, हमारा Bug रेज हो जाता है, उसको हम Bug कहते हैं, उसको हम डिफेक्ट कहते हैं। तो कोडिंग Error की वजह से, कोडिंग Error की वजह से जो Error हमें टेस्टिंग के टाइम पे मिलता है, जो डिफेक्ट हमें टेस्टिंग के टाइम पे मिलता है टेस्ट एनवायरनमेंट में, उसको हम Bug कहते हैं। And error is a mistake, misconception और misunderstanding on the part of software developer, whereas the bug is a result of coding error. An error found in the development environment before the product is shipped to the customer. ठीक है, कस्टमर को प्रोडक्ट शिप करने से पहले जो हमें डिफेक्ट मिलता है उसको हम Bug कहते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जो प्रोग्रामिंग Error होता है, जो प्रोग्रामिंग Error होता है उसकी वजह से, प्रोग्रामिंग Error की वजह से अगर सिस्टम क्रैश हो गया तो वो क्या होगा, वो एक Bug हो जाएगा, वो एक Bug हो जाएगा, वो डिफेक्ट हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, Bug हो गया। लेकिन Error क्या हुआ, Error तो Software डेवलपर से हुआ है ना। तो जो प्रोग्राम, तो जो डेवलपमेंट एनवायरनमेंट में जो एरर्स होते हैं उनको हम Error कहते हैं, और जो टेस्टिंग एनवायरनमेंट में जो हमें डिफेक्ट्स मिलता है due to the coding error उसको हम Bug कहते हैं, ठीक है। तो Bug क्या होता है समझ आ गया, और हमें Error क्या होता है समझ आ, समझ आ गया। अब इसके बाद आते हैं Failure पे। तो जब हमने प्रोडक्ट को डेवलप कर लिया, ठीक है, प्रोडक्ट को हमने डेवलप कर लिया, फिर हमने टेस्टिंग एनवायरनमेंट में प्रोडक्ट को हमने टेस्ट भी कर लिया, हमारा जो प्रोडक्ट है वो डिफेक्ट फ्री है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, उस प्रोडक्ट को हम कस्टमर को डिलीवर कर देंगे, कस्टमर को हम डिलीवर कर देंगे। तो हमने एंड यूजर को, जो हमारा कस्टमर है, हमने उसको डिलीवर कर दिया। फिर जब कस्टमर उस प्रोडक्ट को यूज करना शुरू करेगा, तो जो एंड यूजर के टाइम पे जो भी फेल्योर्स होंगे, जो भी प्रॉब्लम्स आएँगी, उनको हम फेल्योर कहेंगे। Failure is at end, end user के टाइम पे फेल, एंड यूजर के पास फेलियर होता है। Failure is an inability of the software system और a component to perform its required function with the specified requirement. जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट है, अगर उसके हिसाब से जो प्रोडक्ट हमने डिलीवर किया है, अगर वो प्रोडक्ट ढंग से वर्क नहीं कर रहा है, it is not able to perform the specified function, तो हम कहेंगे कि उसमें फेलियर है, प्रोडक्ट फेल हो गया। ठीक है, हमने डेवलप कर लिया, डेवलपर से पास हो गया, ड्यूरिंग डेवलपर हमें कुछ समझ नहीं आया, Error नहीं मिला, टेस्टिंग के टाइम पे कोई Bug नहीं मिला, लेकिन डिप्लॉय करने के बाद, डिलीवर करने के बाद, साइट पे कस्टमर को डिलीवर करने के बाद अगर कोई Error मिलता है, कोई Bug मिलता है, तो फिर हम उसको फेलियर कहते हैं। ठीक है, तो जो फेलियर है वो एंड कस्टमर तक है। अगर कोई डिफेक्ट एंड कस्टमर तक रीच कर जाता है, पहुँच जाता है, तो वो फेलियर बन जाता है। Defect at end customer is a failure. ठीक है, तो I hope आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि Error, Bug और फेलियर में क्या डिफरेंस है। अभी हमने डिफरेंस तो समझ लिया कि Error, Bug और फेलियर में डिफरेंस क्या है, Bug क्या होता है, Error क्या होता है, फेलियर क्या होता है। लेकिन ये Software बग्स आते क्यों आते हैं, इनका रीजन क्या है, what are the reasons for the software bug, software bugs. तो इसके जो कुछ इंपॉर्टेंट रीजंस है वो मैं यहाँ पे लिस्ट आउट कर, करती हूँ, क्योंकि इंटरव्यू में अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि Software में बग्स क्यों आते हैं। तो सबसे पहला जो एक रीजन है वो है due to lack of communication between stakeholders, developer and testing teams. Due to lack of communication between stakeholders, development and testing team. ठीक है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है Software बग्स का, क्योंकि उनमें आपस में प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं होता, मिसकम्युनिकेशन होता है, ढंग से वो लोग कम्युनिकेट नहीं करते, तो उनको क्या होता है, रिक्वायरमेंट क्लियर नहीं हो पाती। ठीक है, एक दूसरे को रिक्वायरमेंट क्लियर नहीं हो पाती, जिसकी वजह से Software में बग्स आते हैं। तो ये तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है Software Bug का। दूसरा इंपॉर्टेंट रीजन है, बहुत फ्रीक्वेंटली रिक्वायरमेंट्स चेंज होती हैं। दूसरा है frequent, frequent change in requirement. जब रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली चेंज होने लगती है तो क्या होता है, हमें रिक्वायरमेंट की क्लैरिटी नहीं होती है, तो उसकी वजह से भी Software में बग्स आते हैं, क्योंकि अगर हमें रिक्वायरमेंट की क्लैरिटी नहीं होगी तो ढंग से, ढंग से उसकी कोडिंग नहीं हो पाएगी, ढंग से उस रिक्वायरमेंट का इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पाएगा, और अगर इंप्लीमेंटेशन ढंग से नहीं आए हो पाएगा तो टेस्टिंग के टाइम पे Bug तो आएगा ही आएगा। ठीक है, तो फ्रीक्वेंट चेंज इन रिक्वायरमेंट या अनक्लियर रिक्वायरमेंट कह लीजिए, उसकी वजह से भी Software में बग्स आते हैं। अब कई बार क्या होता है कि Software बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है, तो उसकी वजह से भी Software में बग्स आ सकते हैं। Software कॉम्प्लेक्सिटी, जो अगर बहुत ज्यादा Software कॉम्प्लेक्स है तो क्या होगा, समझने में मुश-, मुश्किल होता है। अगर कोई जो Software है वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, अ, और उस उतने कॉम्प्लेक्स Software को हैंडल करने का एक्सपीरियंस नहीं है, तो क्या हो, हो सकता है Software में ढंग से इंप्लीमेंट नहीं हो पाएगा Software और फिर उसमें बग्स आएंगे। तो Software कॉम्प्लेक्सिटी भी एक रीजन हो सकता है Software बग्स का। उसके बाद coding error, source code error तो हो ही सकता है, प्रोग्रामिंग Error तो हो ही सकता है। चौथा मैं यहाँ पे राइट कर रही हूँ प्रोग्रामिंग Error, ठीक है। तो ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने यहाँ पर राइट किए हैं। दूसरा है, अ, इसके अलावा और क्या हो सकता है, Software कॉम्प्लेक्सिटी मैंने आपको बता दिया, फ्रीक्वेंट रिक्वायरमेंट चेंज हो गया, unskilled tester, unskilled testing team, उसकी वजह से भी Software में बग्स आ सकते हैं, ठीक है। अगर जो हमारी टेस्टिंग टीम है, जो हमारे टेस्टर्स हैं, अगर वो अनस्किल्ड हैं तो प्रॉपरली Software टेस्ट नहीं होगा, जिसकी वजह से Software में बग्स आएगा। अब Software बग्स का एक और रीजन हो सकता है, वो हो सकता है अनरियलिस्टिक शेड्यूल, टाइम का प्रेशर। अगर सारे फेजेस को प्रॉपर सफिशिएंट टाइम नहीं दिया गया है, एनफ टाइम नहीं दिया गया है, चाहे वो डिजाइन फेज हो या फिर वो कोडिंग फेज हो या फिर वो टेस्टिंग फेज हो, तो फिर Software बग्स आ सकते हैं। क्योंकि अगर एनफ टाइम नहीं होगा किसी भी फेज में तो उस फेज का इंप्लीमेंटेशन ढंग से नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से Software बग्स आने के चांसेस रहते हैं। तो यहाँ पे टाइम प्रेशर भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है Software बग्स के लिए। तो हमें जो, अ, प्रोजेक्ट की जो शेड्यूलिंग होती है उसको प्रॉपरली करनी चाहिए, वो रियलिस्टिक शेड्यूल बनाना चाहिए। तो टाइम प्रेशर भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने यहाँ पे राइट किए हैं जिसकी वजह से Software में बग्स आ सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ Reasons Of Software बग्स, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा कि Software बग्स के क्या-क्या रीजन हो सकते हैं। तो आज के सेशन में हम लोगों ने डिस्कस किया, हम लोगों ने बहुत ही बेसिक्स डिस्कस किया है, Software क्या होता है, Software कितने तरह के होते हैं, अ, Software Testing क्या होती है, Software Testing क्यों इंपॉर्टेंट है, Software बग्स क्या होते हैं, Error क्या होता है, Failure क्या होता है, Software बग्स क्यों आते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा ये कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स। तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए टॉपिक के साथ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा share करें, चैनल को subscribe करें और bell icon दबाना ना भूलें। Thanks for watching.